Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी Intraday analysis शेयर करूंगा जिसमें कम से कम risk reward ratio one is to two या फिर इससे ज़्यादा का होगा। तो चलिए आज की इस बेहतरीन वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले ट्रेडर्स हम लोग उन stocks को डिस्कस कर लेते हैं जिसे मैंने आप लोगों के साथ आज के Intraday सेशन के लिए शेयर किया था कि आखिर उन stocks ने आज कैसा परफॉर्मेंस दिया है। तो आज के लिए मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक था अपोलो हॉस्पिटल्स। इसके अंदर ट्रेडर्स मैंने आप लोगों को कल ही बताया था कि 5000 का जो लेवल है वो इसके लिए एक बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट का काम करने वाला है। साइकोलॉजिकली भी 5000 का जो लेवल है वो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर सकता है। तो यहाँ से हम लोग को एक अपवर्ड डायरेक्शन में मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है और हम लोग देख सकते हैं कि सिमिलर काइंड ऑफ एक्शन हम लोग को देखने के लिए भी मिला और एक अच्छा खासा Intraday मूव आप लोग इसके अंदर कैप्चर कर सकते थे। तो I hope आप सभी लोगों ने इसके अंदर एक बेहतरीन प्रॉफिट जरूर जनरेट किया होगा। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा दूसरा Intraday स्टॉक था HDFC AMC। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये बहुत बार अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक करने का ट्राई किया, लेकिन एक बार भी 15 मिनट के टाइम फ्रेम में हम लोग को क्लोजिंग उतना अच्छा देखने का मौका नहीं मिल पाया। और हम लोग देख सकते हैं कि जब एक परफेक्ट ब्रेकआउट हम लोग को यहाँ पर होता हुआ नजर आया है तो उसके बाद इसके अंदर एक बहुत ही शानदार मोमेंटम जनरेट होता हुआ नजर आया। तो अगर आप लोगों ने यहाँ कहीं अपना पोजीशन इसके अंदर बाई किया होगा तो एक अच्छा खासा प्रॉफिट इसके अंदर जरूर जनरेट किए होंगे। लेकिन अगर आप में से किसी ने भी यहाँ पर कहीं अपना पोजीशन क्रिएट किया होगा तो डेफिनेटली उन लोगों का एक स्टॉप लॉस भी हिट हुआ होगा। तो HDFC AMC के अंदर ट्रेडर्स आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप लोगों ने अपने ट्रेड को कहां पर इनिशिएट किया था। आज के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक था टाइटन। टाइटन के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि पूरे दिन हम लोग को कोई भी खास मोमेंटम होते हुए नजर नहीं आया है। हालांकि जो ट्रेंड लाइन हम लोगों ने एज ए सपोर्ट के लिए ड्रॉ किया था हम लोग देख सकते हैं कि वहीं पर ये बार बार सपोर्ट लेता हुआ नजर भी आया है। और मार्केट बंद होने से थोड़ा देर पहले यहाँ पर हम लोग को रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट भी देखने का मौका मिला और हम लोग देख सकते हैं कि एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में आज हम लोग को यहाँ पर ब्रेकआउट देखने के लिए मिला है। हालांकि इसके अंदर आप में से किसी ने भी कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया होगा क्योंकि ये जो ब्रेकआउट था वो तीन बज के पंद्रह मिनट के बाद आया है। तो इस टाइम पर हम लोग Intraday ट्रेड प्लेस नहीं करते हैं। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारी जो एनालिसिस होती है स्टॉक के अंदर मोमेंटम भी उसी तरह का हो जाता है, लेकिन हम लोग उस मूव को कैप्चर नहीं कर पाते हैं। तो इस चीज़ से हम लोग को थोड़ा सा भी फ्रस्ट्रेट होने का जरूरत नहीं है। अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि डेली डेली आप लोग Intraday ट्रेडिंग करने बैठिए और आप लोगों को बहुत ही अच्छी तरह से ट्रेड एग्जीक्यूट करने का भी मौका मिले। तो कभी-कभी इस तरह का भी दिन आता है जहां पर हम लोग को पता होता है कि क्या होने वाला है, लेकिन फिर भी हम लोग को प्रॉपर एंट्री पॉइंट नहीं मिल पाता है, जिस कारण से हम लोग कोई भी ट्रेड नहीं प्लेस कर पाते हैं। पर्सनली बात करूँ तो आज मैं भी एक भी Intraday ट्रेड प्लेस नहीं कर पाया। तो आप लोग ट्रेडर्स नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आज आप लोगों ने कौन से Intraday stocks में ट्रेड लिया था या फिर नहीं लिया था, या फिर कहीं पर आप लोगों का स्टॉप लॉस भी हिट हो गया है तो वो भी आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक था कोटक बैंक, जिसके अंदर हम लोगों ने सेलिंग साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया था। लेकिन ट्रेडर्स मैंने आप लोगों को कल भी बताया था कि निफ्टी बैंक के अंदर हम लोग को कोई भी बियरिश मोमेंटम देखने के लिए मिलता है तभी हम लोग को इस स्टॉक के अंदर कोई भी Intraday ट्रेड देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन आज हम लोग देख सकते हैं कि HDFC और HDFC बैंक मर्जर के कारण निफ्टी बैंक के अंदर एक अच्छा खासा राइज हम लोग को होते हुए नजर आया है। तो इसीलिए कोटक बैंक के अंदर भी हम लोग देख सकते हैं कि ये अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया और एक अच्छा खासा मोमेंटम हम लोग को इसके अंदर भी देखने के लिए मिला है। तो आज इसके अंदर कोई भी एंट्री ट्रिगर नहीं हुआ था और इसीलिए मैं आप लोगों को कहते भी रहता हूं कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ड्रॉ कर लीजिए। तो अगर आप में से किसी ने भी रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट आने पर इसके अंदर कोई ट्रेड इनिशिएट किया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आज के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक था पीवीआर आइनॉक्स। इसके अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग को पूरे दिन कंसोलिडेशन होते हुए ही नजर आया है। तो आज इसके अंदर भी कोई भी एंट्री ट्रिगर नहीं हुआ है। तो अगर आप लोग चाहे तो इसे कल के लिए भी अपने रडार पर रख सकते हैं सेम लेवल्स के साथ में, क्योंकि यहाँ पर अगर हम लोग को ब्रेकडाउन होते हुए नजर आता है तो एक अच्छा खासा Intraday फॉल हम लोग को इसके अंदर देखने के लिए मिल सकता है। और आज के लिए मेरा आखिरी Intraday स्टॉक था रिलायंस। इसके अंदर भी ट्रेडर्स आज हम लोग को कोई भी Intraday ट्रेड करने का मौका नहीं मिल पाया, क्योंकि हम लोग देख सकते हैं कि आज इसके अंदर भी कोई भी ब्रेकडाउन हम लोग को होते हुए नजर नहीं आया है। तो I hope traders आज का दिन आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा गया होगा। नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। साथ ही में अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इसे लाइक भी कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, ताकि मैं इसी तरह से आप लोगों के लिए बेहतरीन वीडियोस बना सकूं। इसके साथ साथ आप लोग मेरे TELEGRAM CHANNEL को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर भी मैं आप लोगों को कभी-कभी कुछ अपडेट्स के साथ ही मैं लाइव मार्केट में भी चार्ट एनालिसिस शेयर करता हूँ। तो जो लोग भी इसे ज्वाइन करना चाहते हैं उन लोगों के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक प्रोवाइड कर दिया है, वहां से आप लोग इसे बहुत ही ईजिली ज्वाइन कर सकते हैं। हालांकि आज मैं आप लोगों को यहाँ पर कोई भी ट्रेड अपडेट प्रोवाइड नहीं कर पाया, क्योंकि मैंने आप लोगों को वीडियो में पहले ही बता दिया है कि आज पर्सनली मैंने कोई भी Intraday ट्रेड नहीं लिया था, जिस कारण से यहाँ पर भी मैं आप लोगों के साथ कोई भी अपडेट शेयर नहीं कर पाया। तो चलिए ट्रेडर्स अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और कल जिन स्टॉक्स के अंदर पोटेंशियली हम लोग को कोई भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन उससे पहले ट्रेडर्स मैं चाहूंगा कि अगर आप लोगों को मेरी एनालिसिस और एक्यूरेसी पसंद आ रही है तो आप लोग चैनल को सपोर्ट करने के लिए इसकी मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन बटन पर क्लिक करके सिर्फ एटी नाइन रुपीज़ पर मंथ के ऑफर प्राइस पर। और जितने भी लोग चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन करते हैं उन सभी लोगों को एक व्हाट्सएप stockmarket न्यूज़ ग्रुप में भी जुड़ने का मौका मिलेगा। साथ ही एक डिस्कशन ग्रुप भी मैंने मेंबर्स लोग के लिए बनाया है, तो वो लोग उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं और मंथली दो बार मुझसे लाइव डिस्कशन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग कल के लिए एनालिसिस को देख लेते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक रहेगा आईटीसी। इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत सा इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न हम लोग को बनते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का भी काम कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकडाउन देखने के लिए मिलता है तो एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग इसके अंदर कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए आप लोग इसे जरूर अपने रडार पर रखिएगा। इसका जो लेवल्स है मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर नोट डाउन भी कर सकते हैं। लेकिन ट्रेडर्स बेटर यही रहेगा कि आप लोग भी मेरी तरह सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ड्रॉ कर लीजिए, ताकि लाइव मार्केट में आप लोग और भी ज़्यादा क्लैरिटी के साथ अपने ट्रेड्स को एग्जीक्यूट कर पाएं। कल के लिए मेरा दूसरा Intraday स्टॉक रहेगा अपोलो हॉस्पिटल्स।
क्योंकि इसके अंदर ट्रेडर्स आज हम लोगों ने देखा कि बहुत ही अच्छे वॉल्यूम के साथ में ऑलरेडी बहुत ही अच्छा सा ब्रेकआउट भी आ चुका है और साथ ही में अब यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही खूबसूरत सा हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी बनते हुए दिख रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस नेकलाइन को ब्रेक कर देता है, जो हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है इसके लिए, तो एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग इसके अंदर कल भी कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग अपोलो हॉस्पिटल्स को कल के लिए एक बार फिर से अपने रडार पर रखिएगा। जो नया लेवल है वो मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर अपडेट कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। कल के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा एच सी एल टेक। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को ट्रायंगल पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि एक head and shoulder type of pattern भी बनते हुए दिख रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक कर देता है, जहाँ पर ऑलरेडी ये बहुत बार जाकर के रेजिस्टेंस फेस कर चुका है, तो उस केस में हम लोग को एच सी एल टेक के अंदर एक अच्छा खासा Intraday मूव कैप्चर करने का मौका मिल सकता है। तो इसीलिए आप लोग एच सी एल टेक को भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। कल के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा टाटा कम्युनिकेशंस। इसके अंदर ट्रेडर्स बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को ट्रायंगल पैटर्न बनते हुए दिख रहा है। साथ ही में ये जो जोन है वो इसके लिए बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। हम लोग देख सकते हैं कि यही जोन इसके लिए पहले एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट का काम कर रहा था, फिर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकडाउन होते हुए नजर आया, जिसको ये रिटेस्ट किया और एक अच्छा खासा फॉल इसके अंदर देखने के लिए मिला। साथ ही में अब हम लोग देख सकते हैं कि ये बार बार ऊपर में जा करके इसी जोन को ट्राई कर रहा है ब्रेक करने का, लेकिन सक्सेसफुली ब्रेक नहीं कर पा रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा मूव हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन ट्रेडर्स हम लोग यहाँ पर ये भी देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो भी इसके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर हम लोग को इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन देखने के लिए मिलता है तो डाउन साइड में भी एक अच्छा खासा Intraday मूव कैप्चर करने का मौका मिल सकता है। तो इसीलिए दोनों साइड का जो लेवल्स है मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर अपडेट कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स आप लोग मुथूट फाइनेंस को भी अपने रडार पर रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत सा inverse head and shoulder pattern हम लोग को बनते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये 1242 के लेवल को ब्रेक कर देता है तो एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग को इसके अंदर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। साथ ही में अगर हम लोग इसको वन डे के टाइम फ्रेम पर भी देखेंगे तो देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे वॉल्यूम के साथ में यहाँ पर हम लोग को बाइंग होते हुए नजर आ रहा है। आज का भी जो कैंडल है उसके अंदर स्टार्टिंग में हम लोग को एक सेलिंग प्रेशर क्रिएट होता हुआ जरूर नजर आया था, लेकिन उसके बाद हम लोग को एक रिवर्सल ही देखने के लिए मिला है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस आज के हाई को ब्रेक कर देता है तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग इसके अंदर कैप्चर कर सकते हैं। इसीलिए आप लोग इसे भी कल जरूर अपने रडार पर रखिएगा। और कल के लिए मेरा आखिरी Intraday स्टॉक रहेगा आईसीआईसीआई बैंक। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये एक अच्छे खासे चैनल पैटर्न में मूव कर रहा था। पिछले कुछ दिनों से इसके अंदर हम लोग को बहुत ही स्ट्रॉन्ग फॉल होता हुआ दिख रहा था। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन है वो इसके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर रहा था। फिर इसके ब्रेकडाउन आने पर इसके अंदर थोड़ा सा और फॉल देखने के लिए मिला, लेकिन आज हम लोग को एक अच्छे वॉल्यूम के साथ इसके अंदर बाइंग होता हुआ नजर आया है। साथ ही में ये अपने इस जोन के ऊपर में ब्रेकआउट भी दे चुका है।
तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है, जहां पर हम लोग देख सकते हैं कि ऑलरेडी ये बहुत बार रेजिस्टेंस फेस कर चुका है, उस केस में हम लोग को इसके अंदर एक अच्छा खासा राइज होता हुआ दिख सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग आईसीआईसीआई बैंक को भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। लेकिन ट्रेडर्स कल अगर ये फ्लैट ओपन होता है और एक बार ये अगर अपने इस जोन को रिटेस्टिंग कर लेता है और फिर यहाँ पर आकर के इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट देता है, तो उस टाइम पर इसके अंदर थोड़ा सा और ज्यादा कन्विक्शन बढ़ जाएगा। तो अगर वैसा होता है तो आप लोग डेफिनेटली इसके अंदर अपना ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो I hope आप लोग इस बात को जरूर अपने ध्यान में रखिएगा। तो इसी के साथ ट्रेडर्स हम लोग आज की अपनी इस वीडियो को खत्म करते हैं। I hope आप सभी लोगों को मेरी जो एनालिसिस है वो पसंद आई होगी। धन्यवाद।